एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक बूढ़ा व्यक्ति रहता था जिसका नाम था रामलाल। रामलाल गांव के सबसे पुराने रहने वाले थे और उनकी बुद्धिमत्ता और अनुभव गांव वालों के बीच काफी मान्यता का विषय था। एक दिन गांव में अचानक एक जबरदस्त तूफान आया। तूफान ने बहुत सारे मकानों को नष्ट कर दिया और लोगों को बहुत नुकसान पहुंचाया। रामलाल का मकान भी तूफान के प्रभाव से बिल्कुल नष्ट हो गया। वह अब बिना छत के बर्फीली रात में गुजार रहे थे। रामलाल के पड़ोसी उसके इस हालात को देखकर दुखित हो गए और उन्होंने उसे अपने घर में आने के लिए आमंत्रित किया। रामलाल ने धन्यवाद कहते हुए उनके आमंत्रण को स्वीकार कर लिया। उनके पड़ोसी ने उन्हें अपने घर में आकर ठंडा पानी और आराम से सोने की सुविधा दी। रामलाल को उनकी अद्भुत और निस्वार्थ भलाई के प्रति बहुत आश्चर्य हुआ। तूफान के बाद रामलाल का मकान फिर से निर्मित हुआ। रामलाल ने अपने पड़ोसियों की उनकी मदद के लिए हमेशा आभारी रहा और उनके आपसी संबंधों में और भी मजबूती और प्यार भर गए। यह कहानी हमें यह बताती है कि कभी-कभी दुखी और मुश्किल समय में हमें अपने पड़ोसियों और समुदाय के साथ मिलजुल कर चलना चाहिए, क्योंकि सहायता और समर्थन हमें आगे बढ़ने में मदद कर सकते हैं।